अब बस नाम पढ़ना आप लोग बूम भाई साहब तीसरी बार ब्लड रेवन लॉक वार उसी टाइम पे भाई पीछे शर्टी से मर्मोरियस एक्सूट कहां से आ गया भाई साहब आज मैक्स ब्लड रेवन एक्सूट है जिसके साथ हमारी एक बार नहीं दो बार नहीं तीन तीन बार फाइट ही उसके साथ मर्मोरियस एक्सूट भी था ही और कई दिनों से आप सभी लोग मुझसे कह रहें जोकर एक्सूट जो की बीजियमाई के अंदर है उसका गेमप्ले लाओ तो फाइनली आज जोकर एक्सूट के साथ गेमप्ले मैं लेके आया हूँ और आज का कच्छे फार गेमप्ले देखने के बाद आप लोग बोलोगे लिटरली भाई साब क्या ही गेमप्ले मतलब सोचो एक ही ब्लड रेवन मैक्स ब्लड रेवन से तीन तीन वार फाइड अब वो फाइड सुरू हो जाए इससे पहले जिजने भी लाइक निगा लाइक कर दो जो लोग ने चाल को सब्सक्राइब करके बेल लोडिफिकेशन को पाल पर कर लो सेट और जिसने भी अभी तक बीजियमाई के न्यू सेड़ फोर्स मोड की टॉप टेन सीग्रेट टिप सेंट्रिक्स की वीडियो नहीं देखी है तो भाई ये गेमप्ले देखने के लाइन जाके चैनल पर ही डाल दी है लागले हम यहां पर उद्रे प्रिज का खेल खतम अब नीचे जैसी आया अंदर से बंदोग फुट सा रहे थे अलो बाई पहले मैंने ब्लड रेवन को मारा फिर उसके बाद उसके टीम मेंट ने मुझे मार दिया उसके बाद मैं रिकॉल होके दूसरी बार यहां पर मतलब फास रिकॉल यह मेरा हो गया ठीक है अब मैं रिकॉल होके आपस ए नीचे मरमोर यह सेकसूट लो भाइ अभी अभी रिकॉल होके वापस आया और भाई दूसरी बार बार दिया वाई उसके लो अजना किया रहा था इस मैच में समंझ में नहीं रहा朵त दो दूसक्ए में ऑर यह मर चुका था और फामली यहां रिकॉल था, सेकंड वाला रिकॉल दस मिनाट के अंदर, आपको मिलता है, अगर दस मिनाट के अंदर आप मार गए तो तो यहाँ पर भी बंदे थे, जिनकी फाइट चले थी, रिकॉल और सर्वाइवल के लिए अब भाई बीचारा स्पाइडर मौन रिकॉल हुआ और उतरते ही यहां पे मर गया रिकॉल नहीं हुआ मतलब यहां पर आया सर्वाइड करने के लिए लेकिन यहां पे स्पाइडर मौन की बन गई पेटी अब दो बंदे में नहीं आपे भरे सामने से एक और बंद आया और फाइनली भाई यहां पे अभी रिस्पाउन पॉइंट दो हो गए थे तो जल्दी से मैं और विक्की यहां पे रिस्पाउन पॉइंट का यूज करते मतलब भाई मैच की स्टार्टिंग इतनी इंटेस्ट जहां पे दो बार हम अलेटी मर गया यहां से गारी लेके जाही तब ही रेखो सामने कौन भाई यहां से आप गाड़ी लेके हम जोर्जो पुल वाली सीटी वाले वहां पे एरिया पे जा रहे थे क्योंकि वहां पे हमें लूट मिलने वाली थी तगड़ी वाले अब क्योंकि मैच के दर दो दो एक सूट थे और हमाली एक बार फाइड भी खेलेंगे और उसके बाद यहां पे खिकर टिना निकालेंगे लेकिन अम गाड़ी लेके जा रहे थे घटका के साइड से जोर्जो पूल सिटी के साइड पीच में बंदा था ब्लड रवन इसको हम लोग ने नौक करके गाड़ी मेठा इससे बात वात करने के लिए क्योंकि यह भाई भी इंडियन थे तो हमने बोला कि और भाई साइब क्या हाल चाला है बरो बढ़िया खेले तुम दो-दो नौक कर दिये अब यहां पर भाई जैसे इसको अंदर लेका है तो हमने जल्दी से ब्लड रवन भाईया को फिनिस कर दिया ब्लड रवन को दो बारी मार द देन उसका गाड़ी घुमा के आए इधार अब भाई साब यहां पर उसी के जो टीममेट थे वो अलड़ी पहुँच चुके थे तो हमने यहां पर आया डायरेक्ट और इसके टीममेट और इसके टीममेट मर्मोरियस एक सूट भी था इसकी टीम में तो हमने का आप यह चलो जाड़ के पीछे देख रहा है वही पर इसको बैठा है वो ओपन में है पूरा तो निकल नहीं पाएगे हां से अब यहां से घूम के गया आप यहां पर वैब सूटर तो था नहीं अबने बास तो मैंने यहां पर दिमाग लगाया कि कैसे मैं यहां पर जो गट्टे के इसको नॉक किया और तभी राइड साइड एक और बंदा स्पॉट हुआ अब यहां पर मैंने दो बंद है कर दी और जाड के साइड वालाँ बंदा अब फंस गया मैंने आप ए ग्रेनेट को किया एक ग्रेनट को पार्फेक्ट ग्रेनट बूफ। लेकिन यहां पर भाई साब वो ग्रेनट से नौक नहीं हुआ यहां पर मैने पुचक भाई यहां लग नहीं रहा जाल एड़ के बॉला जाल के पिछे जाड़े तो न는 किसी को नहीं देख मैंने एक और गेर्ट किए अम लास्ट गेर्ट था मैंने का भाई आब आरिया पार सीधे लिया मैंने रिस्क लिया कंफर में वोडर हो नहीं है एक और गेंट फेका और अब बस नाम बढ़न आप लोग भूम भाई सहब तीसरी बार ब्लड रेवन नॉक वार उसी टाम भाई पीछे शटी से मर्मोरियस एक सूट कहां से आ गया अब यहां देखो भाई हम मर्मोरियस एक सूट से फाइड ले रहे थी वहां ब्लड रेवन रिवाइब हो जाता है और पूर स्कॉड हम पर रस कर देती है यहां पर हमारे लगने वाले थे अब यहां पर वो डैमेस था मनमोरियस विक्की पर उकूदा विक्की नुसे नुकिया पीछे की साइड से दो बंदे आया सामने से और एक लफ्ट से मैं आ पर सही मोके का इंदजार करते हुए सिर्फ आखरी बंदा बचा और यह देखो अभी यह बंदे पूरे के पूरे रस कर रहे थे और भाई जैसे ही यहां पर तीनों बंदे रॉक हो इनका आखरी टीमेट जम करने लगा लेकिन मैंने रिस्क नहीं लिया और उसको भी फिनिस कर दिया और यह वाला क्लच आप लोगो कैसा लागा भाई क्या ही था मतलब लि पीछे के साइड जाते हुए तब ही सामने एक बाट अंगल दिखाए दिये बाट अंगल के उपर गाड़ी चढ़ाई और यहां पर हम लोगों ने सोचल लूट वगएरा कले कले काटाना थी यहां पर इनके पास विखी कुबोला मैंने काटाना उठाले मेरे पास तो हो अब मैंने विखी को बोला मिलकुल बुलेट वेश्ट मत कर इसका पीछा करते हैं और आज की गेंपले की तो भाई साब एंडिंग इतनी ज्यादा डेंजरस है ना कच्छे फार दोगी आप लोग अब हम इस मॉंस्टर ट्रक वाले बंदे का पीछा कर रहे थे लेकिन भाई वो बंदा अबने टीम मेर्स के पास हमें लेके चला गया अब यहां पर उन्होंने इस प्रे दिया तगडावाला हमारी गाड़ी के टायर गया मैंने विकिक बोला पीछे एक युएज उसे जाके लेकिया और तभी सामने से बाई काई अब बाई पे दो बंदे थे मैंने इंको damage दिया लेकिन उपर नीचे ऊपर दीच के चक्कर में बाई वाले निकल गए लेकिन टिया में अच्छे काई सामने स बाई जा लुए थी मैने भी गिर गए है वो लोग नहीं पर गिर गए और यहां पर दोनों बंदे मैंने नॉक कर दिया मैं सामने एक स्मोक कर देता हूं एक पीछे कि यहां पर भाई हमको एक स्मोक कावर मिल जाए और फाइनली हमें अच्छी खासी तगड़ी लूट वेबसूटर और सारी चीजे मिल तो यहां पर हम लोगों ने थोड़ी बहुत लूट वगरा करी दन उसके बाद हम यहां से पीछे साइड गए ब्रिज के साइड क्योंकि जोन यहां बंचुका था पूरा पूरा तो हम यहां आए कि गाड़ी में पेट्रॉल डाएंगे और यहां से थोड़ी बहुत हेलमें लूट भी ले लेंगे साइड़ से लेकिन यहां पर तो और भी घजा fight scene होने वाला है दो उपर आप उसको किया आपर कि हमेकरना तो यहां बंच आहँ आप लाइटो हम लोगों ने साइड़ हेलमेट वेश्ट वगरारा करी दे को हली को बोलग भाई कुछ पैसे मचे हो त पुरीकिपुरी स्क्वार्ड अब यहां पे आप देखना बहेंस की टांग बंदे लिटरली क्या खेल लें, क्या पुस कर रहें, क्या स्प्रे है इनका, क्या रस है भाई, गॉड लेवल बिलकुल अब यहाँ पर हमने दो बंदों को नॉक करके फिनिस कर दिया, लेकिन यहाँ पर इनका जो आखरी टीमेर था, वो पीछे सैट गया मैंने यहाँ पर डायट आइक्यू लगाया, सिक्षिन 9000 का, और मुझे पता था कि यह बंदा भागने का ट्राई करेगा, जैसे यह भागने का ट्राई करता है, बंगी पर चड़ता है, मैं यहाँ पर फिनिस कर देता हूँ इसे, अब यह वाले स्कॉड वाइप आपको अच् कर सकते हो, अब यहाँ पर हम लोगों ने लूट वगायरा करी, देन उसके बाद जोन टच हो चुका था, और जोन लिटरली एक बार और टच होने बाद बहुत गंदा काटने वाला था, तो यहाँ से हमने गाड़ी उठाई, जोन की तरह बड़े, जैसे तेसे करके जोन के अंदर आए, और अब यहाँ पर इस्पाइडर मॉन मर चुका था, लेकिन इस्पाइडर मॉन का मुग अहां बंद रहने वाला था, उसने भाई साब मुझे एक चैलेंज दे दिया, जो कि अभी आंगे चलके वो देगा, कि आखरी बंदे को मुझे कटाना से मालना है, लेक अब उसके बाद सोचा कि इस बंदे पर रस करते हैं, लेकिन जैसे इस बंदे पर हम लोग रस करने गए, सामने के साइड से एक यूएज आ गई, फुल स्कॉट से भरी हुई, भाई मैंने आपे बिल्कुल रिस्क ने लिया और वहां से गाड़ी मोडी और पीछे के साइड इन वाले घरों पे, इवो बंदे अगर रस करेंगे तो यहां पे हम उन्हें मार देगा, डायर्क यहां पे गाड़ी रोक के, मैं पीछे एक साइड जाके, वेब सूटर का यूश कर घर के उपर गया, अब वो गाड़ी सामने से गाया हो गई, तब ही पीछे से बंगी, नीचे के साइड चली गई रिच के और वहां पे उसके टायर बज गए, यहां मैंने विखी बोला गाड़ी बैठ, डायर्क चल के हम लोग रस करते हैं बंगी वाले पे, अब बंगी वाले पे अब जा रहे थे लेकिन भाईया यहां पे आलागी फायट चल गई, अब यहां बाई, डीबीएस वाले बंदों से तो दूर रहने में ही भलाई है, बाई, एक सॉट में बता चला मुझे और विखी दोनों को भर दिया, अब यहां पे डीबीएस वाले बंदे को भर के हम लोग यह पीछे साइड वाले घरों प्याए, लेकिन गाड़ी हमने यही पे अब यह वाले घर भाई यहां थी आलेते हम लोग लेकिन आपे नहीं पाता था कि घर में पहले से बंदे हैं नहीं पे, अरी यूएस आई खिल चोरी कर रहा निचाहला अजय कर देखा लाग वाले यहीं निचाहला है अजय को अजय के साथ एक और स्कॉर्ड वाई भाई मुझे मुझे मादब स्टार्टिंग में किल्स नहीं हुए थे मुझे लगा लुए तो मुझे लगा लई था इतना जादा इंटेंस हो जाएगा यह मैच और इतने जाद किल्स हो जाएंगे लेकिन भाई माजा आ गया अब लाश के दो बंदे बचेवे थे मैंने विक्की बोला एधर साइड रहते पीछे साइड ध्यान देना और तब यहां पे पीछे साइड एक बंदा स्पॉर्ट हो जाता विक्को राइट में और लेफ्ट मुझे एक और बं था तो यह वहां पे सांप बन गया तो मैंने सोचा क्यों ना प्रॉक्षी डिवाइस का यूस किया जाए इसको नौकिया अब मैं इसे भी मारने वाला था लेकिन तभी मुझे यादा है स्पाइडर मॉन ने भाई चैलेंज दिया कटाना से मारनेगा मैंने विक्की बोला प इसे के साथ विनर विनर ची कंडिनर अब भाई सब आज को अच्छा लगाए लाइक कर देना जो लोग भी नहीं को सब्सक्राइब करके बेल लोटिफिकेशन को आल पे कर लेना सेट पच्छी जनवरी को बीजिया माई में भी ये अपडेट आ जाएगा उसके बाद भाई दवा की माझा आएगा और इसकी टिप्स और ट्रिक्स की वीडियो देखना बिलकुल नद भूलना आप लोग को चैनल पर ही मिल जाएगी तो जाओ चैनल पर देखो तिल एंसाना नारा थैंक्स वोचिंग लग यू आल जैहिंद वन्दे मादरम